नमस्कार दोस्तों, करियर विदाश्यतों चनल में आप सभी का स्वागत है दोस्तों और आज की क्लाश जो है वो UPPSC ROERO की संपूर्ण करेंट फेर के श्रिंग क्लाश जो हम लोगों ने स्टार्ट की है उसमें हम लोग टॉप 500 कुश्चन सॉल्व करेंगे जिहां दोस्तों, जनवरी से दिसंबर की सभी घटनाव पर आधारित Top 500 कुश्चन की एश्रिंग खला है जिसमें दोस्तों आज हम लोग क्या करने वाले हैं पहले वीडियो में हम लोग 50 कुश्चन सॉल्व करेंगे आगे बढ़ने इस पहले आप सभी से गुजारिश है प्लेश्च में आपको वीडियो भी मिल जाएंगे आप उनको देख सकते हैं और यह दूसरी 500 कुश्चन की स्रीज है तो टोटल आपके 1000 कुश्चन हो जाएंगे आप सभी लोग तैयार कर लें यह आपके एक्जाम के लिए most important 1000 कुश्चन होंगे जिनसे एक्जाम में आपक हमारे बैच जो है हमारे करियर विदाष्टो शायब पर चल रहे हैं आप सभी लोग description box में हमारे आप का लिंक है उस लिंक के माध्यम से आपको डाउनलोड कर सकते हैं और आरो यारो के लिए उन्नती बैच और UPPCS के लिए प्रिलेंस का टार्गे बैच जॉइन कर सकते हैं बहुत ही nominal cost पर आपके लिए अबलेबल है तो चलिए आगे बढ़ जाते हैं दोस्तों तो टॉप 500 कुर्शन आपके सामने यह रहा दोस्तों अब आप दोस्तों को बताना है क्या आप दोस्तों को यह बताना है टाइम्स हाइर एजुकेशन आपको यह बताना है कि टाइम्स पहला कथन क्या है तो पहला कथन दोस्तों आपको क्या है वर्ड इंवर्श्टी रैंकिंग में और दूसरा है स्टेट्मेंट भारत का उच्छ सैचरिक संस्थान भारती विज्ञान संस्थान बैंगलूरु रहा अब देखिए इस तरीकी के प्रशनों को स्वाल करने के लि और दूसरा भारत का उच्छ सैचरिक संस्थान भारती विज्ञान संस्थान बैंगलूरु रहा यह भी बात एकदम सही है तो आपका सही क्या है दोस्तों एक और दोनों कथन सही है दोस्तों अब आपको ध्यान रखना है यह आपके एक्जाम के लिए मोश्ट इंपॉर्ट से दोस्तों हम लोग इस ट्राइटजी भी आपको बिताते हैं और लोग उसकी अनुसार आपको लाइप क्लासे भी प्रदान करते हैं और वीडियो भी आपको देते हैं तो बहुत जल्द आपको मास्टर वीडियो सब्जेट के मिलने चुरू हो जाएंगे और यह सीरीज च क्या option है तो इसका answer क्या होगा दोस्तों इसका answer दोस्तों है आपका नाबाड नाबाड ने जारी किया है नोट कर लेना है ठीक है next question केंदरी सिक्षा और कोशल विकास और उद्धिमीता मंत्री श्रीव धर्मेंद्र प्रदान ने किस उद्धेश से नया online जीवन कोशल सीखने क का module TRIPALI OO for God launch for good launch किया है यह आपको ध्यान रखना है ठीक है रायो for good launch किया है तो करात्मिक सिच्छा को बढ़ावा देना विधिस हमावेशन को विचार कीजेए उनका जन्म साथ अगस 1925 को कुमब कोडम तमिलाडू में हुआ यह राश्ट्री किसान आयोग के अधिश थे और भारत में हारित करांथी के जनक है इन्हें 1971 के मैक्से से पुरुषकार और 1987 में विश्चुपादी पुरुषकार से तमानित किया जाए तो नहां पर दोस्तों आपका यह ओप्शन आपका एकदम सही हुआ दोस्तों एक दो तीन आपका एकदम सही है देखिए साथ अगस 1925 को इनका जन्म कोडम में हुआ था राश्ट्री के सान आयोग के अधिश भी रहे और भारत में हरित करांथी के जनक रहे देखने को मिली की दोस्तों और भारत खाद्यान उत्पादन में आतनर्वर हो गया था और 1971 में मैकसे से पुरुसकार और 1987 में विश्व खादी पुरुसकार से समानत किया गया तो क्योंकि इसको छोड़के मत जाएगा यह एक्जाम में आप से पूछा जा सकता है नेक्स कुश्शन ग्लोबल इन्वेशन इंडेक्स 23 के संदर में निम्लेखित कत्नों पर विचार कीजिए इस कुछ कांग में सिंगापुर बैले स्थान पर है भारत इस सुचकांग में भारत को 40 स्थान पर आपत हुआ यह विश्व बहुत दिएक संपता संक्ठन द्वार भारत इस सुचकांग में 40 नमबर पर एक दम सही है और विश्व बहुत दिक संपता से अंगठेंद वर्वा जारी किया गया है यह आपको ध्यान रखना है क्लियर है दोस्तों ठीक है यह आपके लिए 2 option एक दम सही है और आपको यह ध्यान रखना है कि आपके exam के लिए बहु तो आपको ध्यान रखना है दोस्तों यहां पर Switzerland दोस्तों पर रहा है दोस्तों आपको क्या रहा है याद रखेगा और आपका Singapore आपका इसके बाद Sweden USA ब्रिटेन और सिंगापूर है तो Sweden USA ब्रिटेन सिंगापूर आपके सेकेंड प्लेस पर हैं ठीक है याद रखेगा पहले नमबर पर आपको स्वेड़े लेंड है दोस्तों चलिए बहुत अच्छा और भारत की रेंक 40 मीं है डाबलू आई पी ओद्वार यह जारी किया जात बच्चन आपके option है तो यहां पर आपका answer क्या होगा दोस्तों यहां पर आपका answer है वहीदा रहमान आपका राइट आंसर है नोट कर लेजेगा वेरी इंपॉर्टेंट आपके exam के द्रिश्टिकोंट से दोस्तों यह आप लोग नोट कर लेंगे इसका नाम अंग्रेजी में नर्वाल और स्थानी भाषा में हाइकुन है इंगापूर फिलिपिन्स ताइवान दच्छन को यहां पर आंसर आपका है ताइवान क्लियर नेक्स कोशन देख लेते हैं नेमलिकित में से किस नगर निकम ने स्वच्छता पक्वाड़ा 2023 के तहत सवच्छता ट्रेना पहल शुरु की है मुंबई नगर निकम अहामदाबाद निकमतना पटना नहीं नगर निकम ऊप्शन देख लेते हैं उसका अंसर क्या होगा तो اemi अंदाबाद नगानेगम एकदम परेटन मंट्राले ने किस तुराज के पेमबर्थी और चंदलापुर गाउं को वर्ष 2023 के लिए सरुस्रेश्ट परेटन गाउं चुना है गुजरात मद्यप्रदेश के रहुल तिलंगान आपके option है देख लेते हैं यहां पर राइट अंसर चुना गया है यह आपके तिलंगान के लिए ऑसकर रवार्ड 2024 के लिए भारत की और से किस फिल्म को ऑफिशल एंट्र दी गई है 2018 everyone is a hero दी वैक्सीन वॉर्थ RSS और टाइगर 3 बेसिकली क्या है बेसिकली आपका क्या है 2018 everyone is a hero यह आपका ऑफिशल मूवी है दोस्तों याद रखिएगा important है आपके एक्जाम में आ सकता है कुश्य नंबर 11 देख लिए हाले ही में किस राजे की cabinet ने क्रांश जेंडर समुदाय के लिए पेंशन और OBC दर्जे को मंजूरी दी है यूपी हिमाचल प्रदेश बिहार और जहारखंड आपके option है देख लिए यहां पर क्या answer होगा कुश्य नंबर 11 का answer क्या है दोस्तों यहां पर इशारखंड एक दम सही उत्तर है नोट कर लिजिएगा दोस्तों आपके एक्जाम के दुश्चिकों से बहुत ही ज़्यादा important है एक नेक्स कुश्चन देख लेते हैं निमलिकित में नासा के OSI, RIS, REX मिशन ने किस शुद्रगड़ा के पहले नमूने कत्र किये है युनोमिया, पलास, बेन्नू और स्यूग इसका right answer क्या है दोस्तों, तो बेन्नू is the right answer, नासा ने बेन्नू के पहले नमूने एक अत्रित किये हैं, याद रखिएगा important है आपके लिए exam में आ सकता है, नेक्स कुश्चन भारत की पहली हरित hydrogen eden cell bus का उद्गाटन कहां किया गया, मुंबई, सूरद, बंगलूरू और न आपको पता होना चाहिए दोस्तों, तो नई दिल्ली is the right answer, आलही में भारत का पहला lighthouse monster कहां एउजित किया गया है, कक्ष, पनजी, भौपाल, कोलकाता आपके option है, तो question number 14 है, और इसका answer है पनजी, पहला lighthouse monster याद कर लिए, important है आपके exam के लिए, निश्य दूरुप से आने क स्वनजीता, पाकिस्तान, नेपाल, बांगलादेश और श्रीलंका, तो question number 15 है, question number 15 का क्या answer होगा दोस्तों, तो यहाँ पर दोस्तों आपका answer, श्रीलंका is right, ठीक है, ज्याद रखिएगा, next question, भारती वायुसेना में पहला C295 MW परिवान विमान किस इस्तान पर शामिल कि किया गया, तो यहाँ पर दोस्तों, यह चार विकल्प हैं, आपके airbase के नाम दिये गए है, जोतपूर, अमवाला, हिंडन, सुलूर, तो यहाँ पर दोस्तों, question number 16 है, question number 16, वायुसेना, airbase, हिंडन, इस राइट आंसर, यहाँ पर यह शामिल किया गया है, इसको नोट कर लि दिल्ली, उत्तराखंड गुजराता के option है, question number 17 है, दोस्तों, और 17 का answer क्या है, दोस्तों, यहाँ पर, उत्तराखंड इस राइट आंसर, याद रखेगा दोस्तों, konto अन्देश के बात करें, तो कंवाला इस राइट राइट आंसर हो जाएगा, question number 17 का, उत्तराखंड इस 네 question.. 10 है और इसका आंसर दोस्तों बंगलपोर परमारु उर्जा सेरे याद रखए Ettंटर नेक्ष्ट लिकेट में से पुस्तक और लेकर के सम्द्ध में कौन सा सही है तो western learn novella जेबा ठीक है tales from the home of wax and wiggles nation calling और इन में से सभी क्या answer होगा दोस्तों ठीक है यहाँ पर दोस्तों सभी सही है दोस्तों देखे बुक से न ऊथर के दो कोशन कम से कमाने एक से दो लें नेशन कॉलिंग विजयर अग्वन की टेस्ट वाम और वेज़ेश और वेश्टन लर्न शेतना मारू मोस्ट इंपोर्टन है दोस्तों नोट कर लिजेगा ठीक है जो पसंदा रहा हो तो लाइक कर सकते हैं शेयर कर सकते हैं चैनल पर नहीं तो सब्स्राइब जरू करें पहला वेश्विक हल्दी सम्मेलम 27 सेतंबर को कहा आउजित किया गया बोपाल पट्ना वारांसी मुंबई तो राइट आंसर किया दोस्तों कोई भी यहां पर कोता ही ना करें कता ही यह ध्यान रखिएगा क्योंकि इंडियन ग्रैंट पिक्स मूटो जीफी भारत दोजाट टीस किसने जीता जॉन मार्को बेचेची और काटारी तो क्या आंसर होगा दोस्तों यहां पर कोश्चन नमर 21 इसका आंसर है मार्को इसका मोटो है हर्ट टू हर्ट एक शूटिंग लाड़ी पलक बुलिया महिलाओं ने महिलाओं में 10 मिटर पिश्टल में स्वनपदक जीती है ठीक है पहला स्वनपदक 10 मिटर शूटिंग में रुद्राश देवियांश और ऐश्वर ने जीता यहां पर 19 में एक खेल की बा दोस्तों आंसर आपकी तरफ से क्या होगा यहां पर नोट कर लिजिए दोस्तों वेरी वेरी इंपॉर्डेंट है यहां पर यहां पर आपका क्या है तीनों ही विकल्ब एक दम सही है ठीक है यह जौंगों हांगों में हुआ इसका मोटो भी यह है और पलक गुलिया ने 10 फ्र Tea अभ्यास में भारत की ओर से किस युद अश्त्रेलिया स्थम बारत, इंडोनेशा और से किस युदिपोत्ने त्रिशट्रान वीजखतेल सहादी,ije inश सétais प्रिति में गांधी वाठिका बनाई गई है तो देख लेते हैं इसका अंसर क्या हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर जैपूर हो जाएगा जैपूर में महात्मा गांधी की प्रिति में गांधी वाठिका बनाई गई है जो आपको नोट कर लेना है वेरी वरी इंपॉर्टन के लिए और आप सभी दोस्तों को यह पता ही होना चाहिए माइकल डुकासे इंस्ट्यूट फॉर लीडर्शिप और इनोवेशन द्वारा निम्लिकेत में से किसे 2023 वर्ड लीडर फॉर पीस और सेक्यूरिटी अवार्ड के लिए चुना गया तो अमर्ता नंदमाई देवी रविशंकर दलाई लामा और चंद्राजी आपकी ऑप्शन है तो देख लेते हैं क्या रहा है दोस्तों वेरी इंपोर्टेंट कॉस्चिन इस और आपके एक्जाम में दोस्तों बहुत ही ज्यादा पूछा जाने वाला कुछन है याद रखिएगा क्या है दोस्तों तो माता अमर्ता नंदमाई देवी किस राज के किरी टेश्वरी गा क्या है नेक्स्ट नेमलिकित योजना और इन्हें लागू करने वाले राज्यों के संबंद में कौन सुमेली थे आपको बताना है ठीक है संबंदित राज्य है पर किया है आपके ठीक है और यह तो नहीं कम से कम दोस्तों एक से दो कोश्चन आपको मिलेंगे जाद रखिएगा मोस्ट इंपोर्टन है तो यह जो सेशन में आपको यूट्यूब पर दे रहा हूं तो यह मोस्ट इंपोर्टन कोश्चन ध्यान रखेगा यह पूरे आप लोग त्यार कर लिजेगा पिश्क्री 500 कोश् संबंद में कौन सुमेलित है व्यक्ति संबंदित छेत्र सरोजा वैदेनाथन भरतनाट्यम गुरू पदमभुषण जी मारी मुथू अभिनेता जियो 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 नेपोर लिटानों इटली के पूरवरास्पति और यहां पर दिया है डी उपरियुक सभी क्या आंसर है दो यहां पर संबंदित क्या है प्रमीला मलिक का ओडिसा विदान सभा की पहली मेला अध्यच हर्मन का सिंगापूर के राश्पति गोकुल सुप्रमानियम इंटल इंडिया की अध्यच तो यहां पर कौन सा सही है तो सभी सही है दोस्तों याद रखिएगा इंपॉर्टन है आ प्रचाने से संबंदित है तो क्या सही है कौन कौन से सही है दोस्तों देखिए आपकी सफलता ऐसे ही प्रश्णों को सवाल करने पर निरुपर करती है याद रखिएगा प्रेसे और आरो के लिए आप मैच दा फॉलिंग का कॉश्चन मल्टिपल स्टेक्टमेंट का कॉश् याद रखिएगा दोनों ही एकदम सही है नेक्स कॉश्चन देख लेते हैं सुप्रिम कोट ने मणीपूर हिंसा मामलों के संबंद में तीन सदस्थी समिति का गठन किया है इस समिति का अध्यच कौन है तो नियायमूर्थी शलिनी पड़ सलकर जोसी नियायमूर्थी आशा ने में लिखित कत्नों पर विचार करिए चेंग्टू चीन में आज़ित किया गया भारत ने 26 पतक जीते भारत पतक तालिका में साथ्वे स्थान पर रहा तो ऊपर देगे का से कौन सा आपका सही है तो कुश्चन नमर्ट थर्टी टू है इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस ने में लिखित में से कौन उत्तर भारत की पहली नदी पुनर जीवन पर योजना है प्रोजक्ट देविका प्रोजक्ट रूद्र प्रोजक्ट सावित्री और प्रोजक्ट व्यास क्या हो जाएगा दोस्तों कहां पर आप सबको पता होना चाहिए वेरी वेरी इंपर्टन प्रोजक्ट देवी का आपका राइट अंसर है पारंप्रिक चिकत्सा पर अपनी तरह के पहले वेश्ट शिकर सम्मिलन का मेजबान शहर कौन है नहीं नेक्स दिल्ली में नहिरुमेमुरियल म्यूजियम नाइबियरी प्रो नाम बदल दिया गया है नहर्यू मेमोरियम में म्यूजियम और लाइबरेरी का अधिकारिक तोर पर नाम बतल दिया गया है क्या रख दिया गया इसका नाम दोस्तों आपका पता होना चाहिए आपको इंडिया म्यूजियम और लाइबरेरी सोसाइटी भारत मता संग्राहले और लाइबरेरी सोसाइट और उनके संदर्व में निम्लिखित कत्नों पर विचार करिए वह सुलब इंटरनेशनल के संसापक थे उनका जन्म और सिक्षा बिहार में हुई इन्हें संभानित किया था उपर दिए गत्मों में से कौन सा को सही आख को बताना है यह तीन है दोस्तों कौन सा सही है सब्सक्राइब करता है इसके संबंद में निम्लिखित कत्नों पर विचार करें यह व्यूजिकल स्थानिक पक्षी शीर्षक्त करता है इसके संब्ध में निम्लिखित कंत्नों पर विचार करें यह यह भारत फ्रफ्षक्राइब पच्छी प्रजातियों को अगर है इन गया है इन प्रजातियों में से AWS फ्रफ्शन एसनख शानी अ-छसन तो इन प्रजातियों में से अटतर देश में क्या है लोकल मतलब इंडमिक पश्ची मी घाट में स्थानिक प्रजातियों की संक्या अपसे अधिक दर्श की गई तो कौन सा सही बताना आपको बताईए दोस्तों क्या हो जागा दोस्तों यहां पर देखिए यह सही है और यह आपको गलत है यहीं आपका राइट आंसर होगा क्लियर कर दिया है ठीक है नेक्स्ट में से किसने निती आयोग इस रो और नवर्स एडू टेक के सायोग से देशबर के सभी स्कूली चात्रों के लिए नेशनल स्पेस इनोवेशन चैलेंज 2023 का अटल इनोवेशन मिशन मिशन याद रखिएगा बहुत इंपोर्टेंट है दोस्तों किस राजय सरकार ने भारत का पहला प्रशी डेटा प्रबंधन फ्रेमवर्क लॉंच गया है तो तेलंगाना महराष्ट करनाटिका और यूपी राइट आंसर देख लेते हैं क्या होगा दोस्तों तो कुश्चन पेस्ट का इसन अनसर क्या होगा तेलंगाना नेक्स नेक्ट में मान वाल का सबसे बड़ा श्रोध कौन सा जेश है सबसे बड़ा श्रोध कौन सा थेश है बारत डच्लिन अफ्रीका चीन और अमेरिका हुग यहां पर यहां पर आंसर है नेक्सट्र Васiri के निसार कि बारति प्रवाश्यों के संख्या सरवाधिक है इस अरोख कि सैसला कि यहां प्रवाश्यों की संख्या सरवाधिक है आपको बताना है दोस्तों वेरी वेरी इंप्टेंट आपके द्रिश्ट कोड़ से चीहिन अमेरिका जापान और यूए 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 आपका एक्दम सही उत्तर है यूए में भारती प्रवासियों के संक्या सरवादिक है नोट कर लिए जाद कर लिए इंपॉर्टन है आपके एक्जाम के लिए एक प्रिश्ट्व दोस्तों धियान रखिएगा यह प्रश्न आपके एक्जाम में भी आ सकता है सभी लोग यहान रखेंगे क्लियर नेक्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् तो यहां पर क्या option हो जाएगा दोस्तों राइट आंसर विल भी राश्पती द्रॉपती मुर्मू राइट आंसर याद कर लिए नेक्स कुश्चन निमलिखित योजनाओं और उन्हें लागू करने वाले राज्यों के संब्ध में कौन सा सही सुमिले था ठीक है तो क्या हो जाएगा दोस्तों यहां पर 44 है इसका आपका एकदम सही है दी होगा फिर इसकीम से एक से दो कुश्चन दोस्तों आएंगे पक्क चाहिए तो कुश्चन पर 45 क्या हो जाएगा तो श्री नगर आपका राइट आंसर होगा जीवन सर्वेचन दोस्तों दोस्तों बहुत इंपोर्टन है याद रखिएगा तो ठीक है दोस्तों समझ में आरी बात अब देखे श्री नगर और जम्मू कश्मीर का भी डेवलेप्मेंट जो है कितना अच्छा हो रहा है और जम्मू कश्मीर भी आप दोस्तों देखिए देखने को मिल रहा है रैंकिंग में चलिए तो हाल ही में क्यों के संसप के ह Semmaherini जैडी ज्योति श Самींग अपके ऑप्शण है ऑसर Otherwise म्यूदा को भी आहिक डिया वर नेक्स्रेंट भारत का पहला प्रबंदन फ्रेमवर्क के त्राज में लॉंच्छियाया था तेलंगाना करनाटग और केरल आपके option है तो 47 कोश्चन है तो 47 का आंसर किया है दोस्तों यहां पर तेलंगाना इद्धा राइड आपका क्या है दोस्तों एकदम सही उत्तर है याद रखिएगा विरी विरी इंपॉर्टेंट आपके लिए पहला प्रिशी डेटा प्रबंदन फ्रेमवर्क तेलंगाना राज में लांच किया गया ठीक है चलिए नेक्स्ट रॉयल इंस्ट्यूशन ऑफ चार्टर्ड सर्वेयर के दच्छड इश्या पुरुस्कार में राइप टाइम अचीवेंट अवार्ड किसे प्रदान किया गया दोस्तों रॉयल इंस्ट्यूशन चार्टर्ड सर्वेयर के दच्छन इश्या पुरुसकार में राइफ टाइम अचीवेंट अवर्ड किसे दिया गया चंतनु मुखर जी शुभास रूनवाल राकेश शर्म और अभिशेख शर्म आपके ऑप्शन है तो क्या होगा चुबास रूनवाल आपका राइट आंसर नोट कर लेजगा सभी लोग नेक्स्ट देश का पहला यूनिटी मॉल के इस राज में बनाए जाएगा कुहार्टी आसम राइपृ शत्यजग्र देश का पहला यूनिटी मॉल के राज में बनाए जाएगा ओज्येन मद्ध्रिदेश और कोच्छी केरल चुश्चन नवर 49 भी नहीं है इसका अंसर क्या हो गया दोस्तों जैन मद्रदेश आपका राइट आंसर होगा देश का पहला यूनिटी मौल आपका जैन मद्रदेश में बनाए जाएगा ठीक है क्लियर देख लेते हैं किताब किसने जीता तो बांगलादेश भारत मालदीव और मलिशिया यहां पर नोट कर लिजिए यहां पर भारत एक दम राइट आंसर है और यहां पर देखिए खेल पुरुसकार पढ़िए तो जहां पर भी आयोजन हुआ है अगर भारत तो उसमें पार्टिसेट किया है और आपको बढ़ना ही पढ़ना ठीक याद रखी का दोस्तों आपको टॉप्टी कोशन का पहला सेशन और यह सेशन आपको डेली एक रिकौर्डट वीडियो के माध्यम से मिलेगा ठीक आप सब लोग क्या करिए जो लोग नया है चैनल पर पहली बार देख रहे हैं वीडियो लिंक को काफी करें शेर कर दीजिए चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वेल आइकन पे अल दबाईए दोस्तों इसकी अत्रिक्त दोस्तों आप सभी लोगों के लिए लुपी PCS का 2024 का टार्केट वेज श्टार्ट हो चुका है करियर वे दास्तों शैप पर आप लोग उसे ज्वाइन कर सकते हैं और आरो यारो के लिए आपके लिए उन्नती वेज चल रहा है दोस्तों जिसमें हम लोग सौ सी अधिक वीडियो आपको दे रहे हैं, हआ लात टॉपीक वीडियो क्याश मोड़न टॉपिक पर उसकी नोडे साथका डैयर paragraph में और 175 साथ अधिक टे tv, दे रहे है, जिसमें आपको अक्विए § पेपर आपको मिल रहे हैं अगर आप यह मानदारी से यह वैच को जॉइन करते हैं त्यारी करते हैं तो निश्चत रुप से इन 40-45 दिम में अपने त्यारी को एक अच्छे स्थर पर पहुंचा सकते हैं और सेलेक्शन प्राप्त कर सकते हैं धन्यवाद दोस्तों आपको लिं सब्सक्राइब जरूर करें